छत्तीसगढ़ के महासमुंद जिले के सरायपाली में सिंघोड़ा थाना प्रभारी अमित शुक्ला और उनकी टीम ने उड़ीसा की ओर से आ रही एक बोलेरो वाहन से 50 किलोग्राम मादक पदार्थ गांजा के साथ छह अंतर्राज्यीय नशा तस्करों को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। बता दें कि सिंघोड़ा थाना प्रभारी को मुखबिर से सूचना मिली कि उड़ीसा की ओर से एक बोलेरो वाहन में भरकर भारी मात्रा में अवैध मादक पदार्थ गांजा तस्करी के लिए ले जाया जा रहा है। वहीं मुखबिर की सूचना पर उड़ीसा की ओर से आने वाली संदिग्ध वाहनों की चेकिंग की जा रही थी और चेकिंग के दौरान उड़ीसा से छत्तीसगढ़ की ओर आ रही एक सिल्वर कलर की बोलेरो कार को रोका गया, जहां बोलेरो में सवार छह व्यक्तियों से जब पूछताछ की गई तो उन सभी के जवाबों में भिन्नता पाई गई। शक के आधार पर जब कार की तलाशी ली गई तो तलाशी में कार के अंदर से आरोपियों के कब्जे से कुल 50 किलोग्राम अवैध मादक पदार्थ गांजा बरामद किया गया, जिसकी कीमत करीब 25 लाख रुपए बताई जा रही है। वहीं अब पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ एनडीपीएस के तहत कार्रवाई कर मुकदमा दर्ज कर लिया है। सरायपाली से संवाददाता संदीप अग्रवाल की रिपोर्ट।